हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका History By Saddam Channel में। दोस्तों, हमने एक वीडियो और बनाया था जिसमें थोड़ी बुक ज़्यादा बता दी थी, तो स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कौन सी बुक पढ़नी है कौन सी नहीं पढ़नी है, क्योंकि बहुत से स्टूडेंटों के पास टाइम बहुत कम रहता है तो वो ज़्यादा बुक नहीं पढ़ पाते, ठीक है। इसलिए हमने सिलेक्टेड तीन बुक बताई हैं जिनमें आप पढ़ें और तीनों बुकों में से आप कोई सी भी बुक पढ़ सकते हैं, तो आपके लिए नेट के लिए आसानी रहेगी, ठीक है दोस्तों। दूसरी बात यह है, जो बुक दोस्तों मैं आपको बताऊं उसे एक बार नहीं, उसे कम से कम दो तीन बार कम से कम पढ़ें, ठीक है। और एक बुक मैं आपको ऑब्जेक्टिव टाइप एक गाइड और बताऊंगा, तो आपको उसे भी पढ़ना है, ठीक है। तो अगर आप इन बुकों को दो दो तीन तीन बार पढ़ेंगे, तो एक ही बुक को अगर आप दो दो तीन तीन बार पढ़ेंगे तो आपका नेट हो जाएगा। क्योंकि जब हम किसी बुक को एक बार पढ़ते हैं तो एक बार बहुत सी चीज़ें हमसे छूट जाती हैं, तो उसी चीज़ को फिर हम दूसरी बार पढ़ते हैं तो वो हमें मिल जाती है, ठीक है। एक बुक में बहुत कुछ छुपा होता है, तो आपको मैं सिलेक्टेड तीन बुक बताऊंगा जिन्हें आपको पढ़ना है और आपके नेट के लिए आसानी रहेगी। दोस्तों, अगर आपके पास ये जो सौरभ चौबे की बुक है, अगर आपको ये अवेलेबल हो जाती है तो आप इस बुक को पढ़ लीजिए प्राचीन भारत में, ठीक है। अगर आपको ये मिल जाती है तो बहुत अच्छी बुक है। और अगर ये भी आपको नहीं मिलती है, आप इसको पढ़ना चाहते हैं एस के पांडे वाली को, तो आप इसको पढ़ सकते हैं प्राचीन भारत में। और अगर आपके पास टाइम है, आपके पास टाइम है, आप एमए के साथ साथ तैयारी कर रहे हैं, तो आप केसी श्रीवास्तव की बुक को पढ़ सकते हैं। तो अब आप इन तीन बुक, ये तीनों बुक बहुत अच्छी बुक हैं, अब आप खुद सिलेक्ट कर लीजिए इनमें से कौन सी बुक को आपको पढ़ना है, चाहे सौरभ चौबे की को पढ़ना है या केसी श्रीवास्तव की को पढ़ना है, कौन सी को सिलेक्ट करना है, ठीक है। ये तो हो गई दोस्तों प्राचीन भारत की। अब हम बात करते हैं मध्यकालीन भारत की बात करते हैं। तो मध्यकालीन भारत में यह बुक है एलपी शर्मा की बुक है, बहुत अच्छा दे रखा है इसमें, बहुत ही अच्छा दे रखा है, एलपी शर्मा की बुक है। अगर आपको ये अवेलेबल हो जाती है तो आप इसको पढ़ लीजिए मध्यकाल में। अगर आपको ये भी नहीं मिलती है तो दूसरे बुक है सौरभ चौबे की, ये भी बहुत अच्छी बुक है, नया प्रकाशन है, तो आप इसे पढ़ लीजिए। दोनों में से आप एक सिलेक्ट कर लीजिए। और एक है आधुनिक भारत का इतिहास बी एल ग्रोवर की, तो ये बुक बहुत अच्छी बुक है, आप इसे पढ़ लीजिए, बहुत अच्छी बुक है। दूसरा है ये स्पेक्ट्रम की है, इसमें भी बहुत अच्छा दे रखा है, इसे पढ़ लीजिए। दोनों में से एक सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। लेकिन इनको पढ़ने के बाद आपको एक सलाह मैं फिर दूंगा, इनको पढ़ने के बाद आपको इसे जरूर खरीद के लेके आना है। मैं आपको नजदीक से दिखा देता हूं, भारतीय इतिहास, इसको एस के पांडे ने निकाला है और इसके तीनों पार्ट आपको मिल जाएंगे। जैसे इस तरीके से है, हर का अलग-अलग दे रखा है, तीनों पार्ट इसके आपको मार्केट में मिल जाएंगे। इसमें जितने भी इतिहास से आईएएस के प्रश्न पूछे गए हैं वो दे रखे हैं, देखिए आप।
आईएएस वाले प्रश्न दे रखे हैं जितने भी पूछे गए हैं, और जितने भी PCS के एग्जाम में जो इतिहास के प्रश्न पूछे गए हैं वो भी दे रखे हैं। एक आप इन बुकों को पढ़ने के बाद आप इसे जरूर ले आएं जो एस के पांडे ने निकाल रखी है ऑब्जेक्टिव टाइप। इसके प्राचीन भारत का भी आपको मिल जाएगा, मध्यकालीन भारत का भी आपको मिल जाएगा और आधुनिक भारत का भी आपको मिल जाएगा। और इसमें क्वेश्चन के नीचे उसकी थोड़ी डिटेल भी दे रखी है, देख लीजिए इस तरीके से डिटेल दे रखी है, तो आपको पढ़ने में बहुत आसानी रहेगी। तो दोस्तों अब आप इनमें से खुद सिलेक्ट कर लीजिए, एक चाहे सौरभ चौबे की इसको कर लीजिए मध्यकाल, प्राचीन के लिए इसको कर लीजिए सौरभ चौबे की, और आधुनिक के लिए एस के पांडे की को कर लीजिए। इन चाहे आप तीन बुक इसको सिलेक्ट कर लीजिए और चाहे इधर से सिलेक्ट कर लीजिए आप ये मध्यकाल भारत का इतिहास, और इधर से सिलेक्ट कर लीजिए आप, तो आप खुद सिलेक्ट कर लीजिए तीन बुक इनमें से, चाहे इनको चाहे इनको। लेकिन एक बात है, आप इन्हें कम से कम एक दो बार तीन बार कम से कम पढ़ें। और अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है तो प्राचीन भारत का इतिहास आप केसी श्रीवास्तव की बुक जरूर पढ़ें, अगर आपके पास टाइम है तो ये बहुत ही अच्छी बुक है। तो दोस्तों ये तीन बुक चाहे इन्हें सिलेक्ट कर लीजिए आप, चाहे इन्हें सिलेक्ट कर लीजिए, कम से कम दो तीन बार पढ़िए। और साथ में जब पढ़ लें आप तो साथ में आप ऑब्जेक्टिव टाइप इसे ले आइए एस के पांडे की, बहुत ही अच्छा है, जिसके तीनों पार्ट आपको मिल जाएंगे, प्राचीन भारत, मध्यकाल और आधुनिक। तो दोस्तों इस तरह आपका जो नेट है वह निकल जाएगा, बहुत ही बहुत ही ज्यादा हेल्प मिलेगी। मैं दावे के साथ कहता हूं अगर आपने अच्छी तरह इन्हें पढ़ लिया तो आपका नेट जरूर निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों, शुक्रिया, धन्यवाद। और अगर आप नेट की ही तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हमारा जो चैनल है इसका टारगेट एक नेट के लिए ही ये चैनल बनाया गया है। ठीक है दोस्तों, शुक्रिया, धन्यवाद।